बीपीएससी के जरिए परीक्षा हुई थी और 60 दिनों के भीतर ही शिक्षकों की नियुक्ति तक हो गई, लेकिन उससे पहले बिहार के नियोजित शिक्षक राज्यकर्मी के मांग को लेकर के लगातार आंदोलन और प्रदर्शन करते रहे। क्यों देरी हो रही है और क्या वजह है जिसके जिसको लेकर के अब तक इन लोग की जो बातें हैं नहीं बनी है? इन सारे मसले पर बात करने के लिए हमारे साथ टीईटी के प्रदेश अध्यक्ष Amit Vikram जी मौजूद हैं। क्या वजह है अमित जी की अभी तक राज्यकर्मी को लेकर के बात आगे बढ़ नहीं रही है?
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी ने दो तारीख को भी घोषणा की कि हम लोग एक परीक्षा लेकर के राजकर्मिक दर्जा देंगे। तो ऐसा तो नहीं कि बात आगे नहीं बढ़ी, लेकिन बात को एकदम मतलब क्रियान्वित नहीं किया जा पा रहा है। घोषणाएं तो हो रही हैं। पंद्रह अगस्त को ही माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा था कि हम सबको राजकर्मी बना देंगे, दो नवंबर को भी कहा, लेकिन ना जाने आखिर वो कौन सा कारण है जो विलंब हो रहा है, जो एक फाइनल ड्राफ्ट आना था नियमावली का वो नहीं आ पा रहा। और इससे शिक्षकों में बहुत बेचैनी है, घबराहट है और लोग तरह तरह का मतलब कहिए प्रश्न करते हैं। बहुत से शिक्षक तो अब इस तैयारी में है कि भाई चलो बीपीएससी वन में जो गए सो गए, बीपीएससी जो टू आ रही है उसमें हम फॉर्म भर के शामिल हो जाएंगे। तो इससे देखिए बेरोजगार छात्रों का ही नुकसान होना है, बिहार के युवाओं का नुकसान होना है, क्योंकि शिक्षकों के लिए क्लियर कट संदेश नहीं होने की वजह से बीपीएससी टीआरई में इतने चालीस बयालीस हज़ार शिक्षक पास कर गए, वो तो बेरोजगार युवाओं की हकमारी कर गए। और वही स्थिति बीपीएससी टीआरई टू में भी हो जाएगी अगर सरकार ने जल्द से जल्द एक सप्ताह के अंदर राजकर्मी वाला मसला नहीं सुलझाया तो। अगर मान लीजिए परीक्षा ही लेनी है तो हम लोग तो कहा कि हम परीक्षा देने के लिए तैयार हैं और परीक्षा लेनी है सरकार जल्द से जल्द ले, प्रारूप उसका तय करे, सिलेबस तैयारी करे। इतनी जल्दबाजी में आपने देखा ना, बिहार बोर्ड को ही अगर लेना है तो बिहार बोर्ड ने स्टेट कितनी जल्दबाजी में ले लिया, तो वैसे ही हमारी भी परीक्षा ले ले। हम लोगों को भी एक राजकर्मी का दर्जा देना है, एक नामात्र का परीक्षा है, जैसी भी परीक्षा है, हम लोग तो किसी भी परीक्षा का स्वागत करते हैं, परीक्षा लेकर के हमको दे दिए तो उससे कन्फ्यूज़न दूर हो जाएगा। और जो शिक्षक हैं जो कि बीपीएससी टीआरई टू में फॉर्म भरने की तैयारी में लगे हुए हैं, और वो वो कन्फ्यूज़न खत्म होने की वजह से वो सीट जिस पर नियोजित शिक्षक चले जाएंगे वो बच जाएगी और उस पर बेरोजगार युवाओं को मौका मिलेगा।
बहुत सारे ऐसे शिक्षक हैं जो बहिष्कार भी कर रहे हैं इस परीक्षा का।
देखिए, कुछ ऐसे शिक्षक संघ हैं जिनका कि नियोजित शिक्षकों के आंदोलन से कोई लेना देना नहीं है। ग्यारह जुलाई को इतना बड़ा आंदोलन हुआ, ऐसे संघ उस आंदोलन में कहीं नहीं थे, इनकी कोई भूमिका नहीं थी। और एक संघ तो नियोजित शिक्षक के हैं ही नहीं, वो पुराने जो अब लगभग रिटायर हो चुके हैं उनके नियमित शिक्षकों का संघ है। कुछ नियमित शिक्षक बचे हैं, उनको नियोजित शिक्षक से क्या लेना देना है, कोई मतलब नहीं है। रिटायर हो चुके हैं वर्षों पहले, वो लोग नियोजित शिक्षकों का नाम लेके राजनीतिक लाभ के लिए बयानबाजी करते हैं। उनके परिवार के लोग बेटे पोते सब विधायक सांसद एमएलसी बनते हैं और मुद्दे को जिंदा रखने के लिए राजकर्मी और नियोजित शिक्षक इस सब पे कुछ से कुछ बयानबाजी करते हैं। उससे नियोजित शिक्षकों का कुछ लेना देना नहीं है। नियोजित शिक्षकों के जो भी संघ हैं, हम सबकी आपसी बैठक हुई है, तय हुआ है कि हम लोग परीक्षा देने के लिए तैयार हैं और परीक्षा का हमने स्वागत किया है। हाँ, हमारी मांग ये ज़रूर है कि एक विद्यालय में एक संवर्ग हो, एक नियमावली हो, एक वेतनमान हो। अलग अलग संवर्ग, अलग नियमावली, अलग वेतनमान हमें स्वीकार नहीं है। लेकिन परीक्षा को लेकर के कोई कन्फ्यूजन नहीं है। कुछ लोग जानबूझ करके सरकार के समक्ष कन्फ्यूजन क्रिएट करने के लिए, जो एक राजकर्मी का दर्जा मिलना लगभग तय हो चुका है, बस उसको कैबिनेट से पास होना बाकी है, उसको लेकर के सरकार को गलत संदेश देना चाह रहे हैं, कंफ्यूज करना चाह रहे हैं कि नियोजित शिक्षक बटे हुए हैं, परीक्षा नहीं देना चाहते हैं, जनता के बीच हमारी छवि खराब करना चाहते हैं कि शिक्षक जो है परीक्षा से भाग रहे हैं, जबकि ऐसी कहीं कोई बात नहीं है। शिक्षक परीक्षा का स्वागत करते हैं, परीक्षा देने के लिए तैयार हैं। आपने बीपीएससी में भी देखा कितनी बड़ी संख्या में शिक्षक पास किए, तो जब हम बीपीएससी जैसी कठिन परीक्षा पास कर सकते हैं तो विभागीय परीक्षा में तो हमारा शत प्रतिशत रिजल्ट होगा, सबके सब पास करेंगे। हाँ, मांग जरूर है कि जल्द से जल्द हो, और इसको मैं करता हूँ एक महीने के अंदर, जैसे एसटीटी की परीक्षा ली गई, एक महीने के अंदर रिजल्ट दे दिया गया, वैसे ही परीक्षा लेकर जल्द से जल्द रिजल्ट दे।
चालीस बयालीस हज़ार नियोजित शिक्षक पास कर गए, अभ्यर्थियों की हकमारी हुई है, बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो पटना के गर्दनीबाग धरना स्थल पर मौजूद है इसी को लेकर के, तो क्या करना चाहिए इस कंडीशन में?
जी जी जी। देखिए, इस कंडीशन में सरकार को डिसीजन लेना चाहिए। सरकार अभी भी वक्त है, नियोजित शिक्षकों के लिए एक बेटर ऑफर दे, एक संवर्ग बना दे कि एक ही विद्यालय में संवर्ग होगा, अध्यापक संवर्ग होगा, और जो नियोजित शिक्षक बीपीएससी में पास किए हैं उनको ऑप्शन दे कि आप अपने ही संवर्ग में बने रहिए, आपको हम ऐसे ही बना देंगे राजकर्मी। तो वो निश्चित तौर से जो है बीपीएससी वाले में सीट पर नहीं जा करके अपने ही सीट पर बने रहेंगे। अभी भी वक्त है, लेकिन वक्त बहुत कम है, क्योंकि सरकार सबको प्रोविजनल के बाद गांधी मैदान में कार्यक्रम के बाद अब फाइनल स्कूल अलॉटमेंट करने जा रही है। तो वैसे में अगर एक सप्ताह दस दिन के अंदर डिसीजन नहीं हुआ, तब तो वो जो बेरोजगार अभ्यर्थी बेचारे धरना दे रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं, सोशल मीडिया पे भी आवाज़ उठा रहे हैं, उनका कुछ नहीं हो पाएगा। एक बार जब ज्वाइनिंग लेटर मिल गया फाइनल, तो फिर उनका कहीं कुछ नहीं होना है, स्कूल अलॉटमेंट हो जाए तो कहीं कुछ नहीं होना। जो भी समय है वो एक सप्ताह का समय है। इस एक सप्ताह में सरकार राजकर्मी वाले मुद्दे पे एक बेटर डिसीजन लिए, नियोजित शिक्षकों को सेवा निरंतरता, वरीयता और वेतन संरक्षण का लाभ देते हुए राजकर्मी की घोषणा करे, तो निश्चित मैं आपको बता रहा हूं कि एक भी शिक्षक जो हैं वो बीपीएससी वाली सीट पर नहीं जाएंगे, खास करके जो सेम ग्रेड में हैं। अगर वन टू फाइव के ही वन टू फाइव में गए हैं या हाई स्कूल के ही हाई स्कूल में गए हैं, तो वो क्यों वहाँ जाएंगे, यहीं रहेंगे। यहाँ पे उनको वेतन संरक्षण मिलेगा, सेवा निरंतरता मिलेगा, वरीयता मिलेगा, सब कुछ मिलेगा। तो ये सरकार के डिसीजन मेकिंग में जो देरी हो रही है, जो विलंब हो रहा है, उस वजह से बेरोजगार युवाओं की हकमारी हो रही है। सरकार राजकर्मी का दर्जा इधर दे दे, और उसके बाद जो सीट की रिक्तियाँ बचेगी उसमें सेकेंड मेरिट लिस्ट जारी कर दे। हम लोग भी अभ्यर्थियों की मांग का स्वागत करते हैं, समर्थन करते हैं, लेकिन सरकार डिसीजन ले तब होगा। सरकार फोर्सफुली नियोजित शिक्षकों को नहीं हटा सकती है। सरकार को विकल्प देना होगा नियोजित शिक्षकों को कि ये आपके पास बेटर ऑप्शन है, आप चाहें तो वहाँ जा सकते हैं, तो बिल्कुल वहाँ जाएंगे और सीट खाली हो जाएगी। लेकिन जबरन चाहेंगे कि हम हटा देंगे, वो संभव नहीं है। तो सरकार डिसीजन ले, नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी में बेटर विकल्प दे, नियोजित शिक्षक बीपीएससी में नहीं जाएंगे। और मेरा दावा है कि करीब चालीस हज़ार बेरोजगार युवाओं को बिहार में नौकरी मिलेगी।
तो सुना आपने कि राज्यकर्मी के दर्जा को लेकर के जो समय लग रहा है, क्या वजह है जिस वजह से इतनी देरी हो रही है? लगातार बीपीएससी टीआरई वन का परीक्षा हो गया, रिजल्ट आ गया और नियुक्ति हो गई, टीआरई टू की तैयारी चल रही है, लेकिन अभी तक राज्यकर्मी के दर्जा को लेकर के जो मांग थी इन लोग की अब तक पूरी नहीं हुई। तो आपने सुना कि क्या वजह थी। तो बने रहे kashish news के साथ पटना से अंकिता सिंह की रिपोर्ट।